हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग सब।
CTOS 2.0 has been implemented across the United States, ushering in the Internet of Things.
आज के इस नए वीडियो में आपका स्वागत है। आज का इस video specially बनने वाला है OBS studio के ऊपर कि OBS studio में कैसे streaming किया जाता है, कैसे video screen recording किया जाता है, अलग अलग स्क्रीन को कैसे रिकॉर्ड करेंगे, इसके ऊपर पूरा वीडियो बनने वाला है।
6.4 billion connected devices now serve as collection points, mapping and recording our daily routines, making a more secure and more invasive system.
ये एक subscriber के Request पे बना रहा हूँ ये वीडियो, तो कि जल्द से जल्द हम आप लोग अभी जो स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, राइट side में आपको webcam दिख रहा है, एक ले, ऊपर लेआउट दिख रहा है, ऊपर हमारा RexTopia लिखा हुआ है channel का नाम, ऐसे ही और राइट साइड में एक live दिख रहा है।
But who else is listening? Big Brother no longer works alone. Thousands of little monitor and aggregate your every move, building a complete digital profile of you to be bought, sold, or stolen in an instant. Toys study your children, reporting their play habits back to marketers.
ये सब नॉर्मली एक छोटे छोटे images हैं। इसको Use करके कैसे जल्द से जल्द 4-5 minute में आप record screen ready कर सकते हैं या फिर लाइव streaming का स्क्रीन ready कर सकते हैं।
Appliances, consoles, and home security systems give corporations a window into your private life, control of your vehicle and mobile remotely by anyone at any time.
ये बना के आज मैं दिखाने वाला हूँ आपको पूरा के पूरा सेटअप कैसे होने वाला है, क्या क्या करना है और क्या क्या यूज़ करना है आपको।
You may think you are immune or underestimate the risk, but your digital shadow is already compromised.
तो चलिए शुरू करते हैं। आप देख रहे हैं YouTube channel RexTopia, मैं अशेष दास।
Insurance companies use algorithms to monitor your life habits and limit or deny coverage.
आप अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को subscribe कीजिए और राइट side में आपको बेल आइकन मिलेगा, उसको दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा।
Health providers determine if your cancer is worth treating. Search results and news feeds are skewed to bias mood and influence your vote, engineering social uprising.
उससे आपको मिलेगा हमारे channel के नए नए वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले।
You are now less valuable than the data you produce.
तो चलिए शुरू करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये वीडियो स्पेशली OBS studio के ऊपर बनने वाला था। तो ये रहा OBS studio, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा OBS studio को डाउनलोड कैसे करना है। सिंपल सा डाउनलोड ये है। आप जैसे देख पा रहे हैं ये स्क्रीन पे मेरा यही है जो इधर वेबकैम दिख रहा है। फिलहाल मेरा अंधेरे के वजह से फेस नहीं दिख रहा है तो मैंने स्क्रीन के ऊपर रखा हुआ है, तो स्क्रीन दिख रहा है। ये रहा वेबकैम चालू है। ये ये ऐसे वेबकैम दिख रहा है, लाइव दिख रहा है। ये फ्रेम है, इधर RexTopia लिखा हुआ है। तो ये कैसे बनाना है तो आज के वीडियो में यही होने वाला है पूरा। मैं आपको इस वीडियो में खाली रिकॉर्डिंग दिखाने वाला हूँ, स्ट्रीमिंग नहीं दिखाने वाला, क्योंकि स्ट्रीमिंग का अगर ऐड करूँगा तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। मेरे नेक्स्ट वीडियो में ये पार्ट वन होगा, पार्ट टू में मैं आपको स्ट्रीमिंग का दिखा दूंगा पूरा। तो चलिए चालू करते हैं। तो हम सिंपल सबसे पहले आपको ध्यान देना है, OBS studio start होने के बाद आपको ब्लैंक मिलेगा पूरा इधर स्क्रीन। तो आपको सबसे पहले इधर नीचे ये जो सीन्स दिख रहा है, ये सीन्स क्रिएट करने हैं जो आपके स्क्रीन के ऊपर होगा। अलग-अलग सीन्स बना सकते हैं आप, जैसे स्ट्रीमिंग के टाइम पे लोग, जैसे ये एक सीन है और ये एक सीन है, जैसे अलग-अलग दिख रहा है। तो लोग जैसे स्टार्टिंग का होता है काउंटडाउन चलता है, उसके बाद काउंटडाउन लोगो वगैरह चलता है, एक छोटा सा वीडियो ऑडियो के साथ चलता है। उसके बाद स्ट्रीमिंग स्टार्ट होने के बाद दूसरा दिखाते हैं, फिर एंड होने के बाद दूसरा दिखाते हैं। तो वो अलग-अलग सीन्स होते हैं। तो वैसे ही हमें एक सीन क्रिएट करना है नॉर्मल, जिसका नाम मैं डेमो दे देता हूँ। चलो ये हो गया सीन क्रिएट, अभी ब्लैंक है पूरा, कुछ भी नहीं है। तो इसके बाद हमें सोर्सेस में, इसमें आना है, सोर्सेस में हमें सोर्सेस क्रिएट करना है। फिर हम इधर सोर्सेस में प्लस करेंगे। सबसे पहले हमें क्या ज़रूरत है, जो लेआउट दिख रहा था ऊपर चारों तरफ का फ्रेम जो दिख रहा था वो हमें ओवरले वो ऐड करना है। ओवरले आपको कैसे कहाँ से मिलेगा, आपको अगर फोटोशॉप वगैरह का आइडिया है तो आप खुद बना सकते हो, अगर ऐसे आइडिया नहीं है तो ओवरले ऑनलाइन मिल जाता है। स्ट्रीम लैब वगैरह जो है उनका भी मतलब रेडीमेड मिल जाता है सब कुछ। OBS studio का भी है स्ट्रीम का, उसका भी मिल जाएगा आपको, मैं उसका लिंक दे दूंगा। और चार पांच वेबसाइट्स हैं जहाँ पे आपको फ्री में मिल जाता है, काफ़ी अच्छे अच्छे अलग अलग, तो आप उधर से डाउनलोड कर सकते हैं। तो इधर से आपको क्लिक करना है। मैंने फ़िलहाल एक नॉर्मल इमेज लिया हुआ है फ्रेम, उसको यूज़ करेंगे हम। तो मैं उसका नाम दे देता हूँ, कुछ ओवरले नेम दे देते हैं ऐसे ही, लेयर का नाम दे दिया। ये हमें अभी इमेज सेलेक्ट करना है, आपको इधर ब्राउज करना है। आपका मेरा डेस्कटॉप पे रखा हुआ है मैंने यूट्यूब फोल्डर, और ये रहा। तो इसको मैंने क्लिक कर दिया, ये आ गया। अब इसको ओके कर दीजिए, तो ये आ गया। इसको आप इधर कॉर्नर पे ले जाइए, कॉर्नर पे सेट कर लीजिए और इसको ड्रैग करके बड़ा कर दीजिए, ठीक है। तो ये हो गया सेट पूरा। और इसके बाद इसको ये आगे पीछे ऐसे ना हो जाए, अपने अगर कुछ दूसरा डाल रहे हैं तो उस टाइम पे अगर आगे पीछे ना हो जाए, इसके लिए इसको लॉक कर दीजिए। और ये वाला साइड में जो आई आइकॉन है इसको अगर दबा देंगे तो ये हाइड हो जाएगा। तो ऐसे रहा। फिर हमें यूज़ करना है, इधर एक RexTopia नाम लिखा हुआ था वो ऐड करना है। तो इधर हम ऐड आप इधर से भी कर सकते हैं बटन दबा के, और इधर से भी ऐड कर सकते हैं। तो इधर से ऐड ऐसे करना है, हम इमेज में सिलेक्ट करेंगे, सॉरी इमेज नहीं, हम सेलेक्ट करेंगे इधर, ये रहा टेक्स्ट में। टेक्स्ट में सिलेक्ट करने के बाद उसका नाम एक दे देते हैं, कल नॉर्मल नेम लिख देते हैं। नेम देने के बाद ओके कर दिया, आप इधर लिख दीजिए, ये आ गया RexTopia. तो ये हो गया। आप इधर से फॉन्ट भी चेंज कर सकते हैं, अलग-अलग काफ़ी सारा है। हम नॉर्मल यही फॉन्ट रख लेते हैं जो है, आप ऐड कर सकते हैं। इसको हम छोटा कर लेंगे ड्रैग करके, और इधर हमें सेट करना है। इधर आप सेट कर लीजिए। अगर माउस से ऊपर नीचे ऐसे अगर दिक्कत हो रहा है तो एरो की से ऊपर नीचे करके सेट कर लीजिए। मिडल पोजीशन आपको जहाँ पे भी रखना है। तो ये सेट हो गया। इसका कलर वगैरह भी आप चेंज कर सकते हैं।
तो इसको भी मैं लॉक कर देता हूँ। फिर अभी हमें ऐड करना है एक इधर वेबकैम के लिए राइट साइड में। तो वेबकैम के लिए हम लोग यूज़ करेंगे फिर से एक इमेज। इमेज में इधर लिख देते हैं वेबकैम इमेज। तो इसको ओके कर दिया। अभी हम इमेज सेलेक्ट करेंगे। ये एक रेडीमेड इमेज पहले से था, मैंने इतना ज़्यादा ढूंढा नहीं, यही मिल गया था, तो इससे काम चला लेंगे हम फ़िलहाल। तो ये रहा, ये काफ़ी बड़ा है तो इसको इसे छोटा कर दीजिए। ये हो गया छोटा, इसको हम इधर सेट कर लेंगे। ये सेट होने के बाद ये आ गया। <clears throat> अभी हमें क्या करना है, इसको भी इधर लॉक कर देते हैं कि ये मूवमेंट ना करे। इसके बाद हमें और एक ऐड करना है इमेज जो ऊपर ऊपर इधर लाइव करके नेट किया था। अगर आप लाइव स्ट्रीमिंग कर रहे हैं तो आपको लाइव लिखने की ज़रूरत पड़ेगी, तो आप इधर से और एक इमेज सेलेक्ट कर लेंगे, इसका नाम दे देंगे लाइव। ओके then आप इधर ये वाला इमेज को सिलेक्ट कर लिया, समय से सिलेक्ट कर लीजिए, इसको ड्रैग करके छोटा कर दीजिए और इधर सेट कर लीजिए और उसको भी लॉक कर दीजिए। अभी इतना तो हो गया। अभी हमें इधर इसके नीचे, इसके पीछे हमें चाहिए हमारा वेबकैम, जो ये वाला मैं एंड्रॉयड वाला यूज़ कर रहा हूँ, स्क्रीन रेक मतलब एंड्रॉयड फ़ोन को वेबकैम के थ्रू यूज़ कर रहा हूँ मैं। इसको हम इधर लेके आएंगे। तो इसको इधर लाने के लिए हमें प्लस कर लीजिए विंडो कैप्चर। विंडो कैप्चर का खासियत ये है, ये कैप्चर का अगर आपको बता दूं मैं, इसमें अलग-अलग काफ़ी सारा है। एक तो display capture है, एक गेम कैप्चर है, एक विंडो कैप्चर है, एक वीडियो कैप्चर डिवाइस है। वीडियो कैप्चर डिवाइस ये होता है कि एक डिवाइस होता है जो वीडियो को स्पेशली वो वीडियो को कैप्चर करता है, जो बड़े-बड़े गेम गेमर्स यूज़ करते हैं स्ट्रीमिंग वगैरह के लिए, उसके लिए। तो हम फिलहाल यूज़ करेंगे विंडो कैप्चर, क्योंकि हमें स्पेसिफिक कोई विंडो को ही कैप्चर करना है। तो उसको नाम दे देते हैं वेबकैम। तो ये रहा वेबकैम का हो गया। उसने डायरेक्टली उसी एप्लीकेशन को सिलेक्ट कर लिया क्योंकि वही वाला चालू था, और बाकी दो स्क्रीन रिकॉर्डिंग जो हो रहा है वो उसको छोड़ दिया, उसने ये सिलेक्ट किया। आप अगर दूसरा कुछ सिलेक्ट करना चाहते हैं तो इधर से सिलेक्ट कर सकते हैं। जो जो एप्लीकेशन आपका चालू होगा वो इधर लिस्ट में आ जाएगा। तो ये हो गया। फिर हम ओके कर देंगे। इसमें आपको थोड़ा देखना है, ये ऊपर जो अपना जो लेआउट है उसके ऊपर जा रहा है। तो ऐसे हमें ये करना है कि ये वेबकैम को ड्रैग करके हमारा वेबकैम इमेज के नीचे लेके जाना है। अभी अगर मैं लेके जाऊंगा मैं, ये इसके नीचे आने वाला है, तो इसको हम छोटा कर देंगे। अगर ये आपको जो साइड में ये सब दिख रहा है, इसको छोटा करने के लिए अल्ट वाला की प्रेस करके रख के इसको आपको ड्रैग करना है ऊपर। ये हो गया ड्रैग, इधर से भी कर देना है। आपको जितना चाहिए उतना एडजस्ट कर लीजिए। ये एडजस्ट हो गया। अभी इसको हमें इसके पीछे लेके जाना है और इसके पीछे देख सकते हैं ये सेट हो गया। ये दिख रहा है अभी थोड़ा, इसको और थोड़ा एडजस्ट कर लेते हैं छोटा करके, तो नहीं दिखेगा। ये हो गया सेट। तो इसको भी हम लॉक कर देंगे। ये इतना हो गया। जैसे कि आपने, जैसे कि आपने इसमें देखा था, ये सेम टू सेम ये रेडी हो चुका है। और इसमें आपको अगर ऑडियो रिकॉर्ड करने के लिए आपको इसमें सिंपल माइक ऐड करने के लिए इसमें राइट क्लिक करना है, ऐड ऑडियो इनपुट कैप्चर। एक ऑडियो आउटपुट कैप्चर है जो आउटपुट देगा बाहर, अगर आपका स्पीकर वगैरह कुछ बज रहा है उसके लिए, उसको आउटपुट देने के लिए। और ये इनपुट, हमें माइक से इनपुट लेना है तो उसके लिए है ये। तो ऑडियो इनपुट कैप्चर सेलेक्ट करना है और इसका नाम दे देंगे माइक। हो गया, ये माइक्रोफोन ऐड हो गया। इसको क्लिक कर लीजिए। इसमें दो चीज़ दिखाएगा। मेरे केस में मैं ड्रॉयड कैम यूज़ कर रहा हूँ वीडियो रिकॉर्ड करने के लिए, उसका भी इनपुट मैं ले सकता हूँ, या फिर मैं मेरा पीसी का जो मेरा माइक्रोफोन लगा हुआ है उसका, तो मैं ये रियल टेक का ये लेने वाला हूँ और फिर ओके कर दिया मैंने। अभी आप लोग देख सकते हैं इधर नीचे जो ऑडियो आ रहा है, मैं बात कर रहा हूँ, उसका ये रिकॉर्ड हो रहा है। तो ये हो रहा है। इसके वॉल्यूम को आप ऐसे कम ज़्यादा कंट्रोल कर सकते हैं आगे पीछे करके। तो ये हो गया। इसको आप कहीं पे भी रख लीजिए माइक को, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये हो गया। ये अभी डिस्प्ले का ऑडियो नहीं आ रहा है क्योंकि हमने अभी तक डिस्प्ले कैप्चर का ऐड किया ही नहीं है। अभी हम ऐड करेंगे डिस्प्ले कैप्चर, कि हम जो अभी मैं डिस्प्ले कैप्चर ऐड करने के बाद आप डिस्प्ले कैप्चर अगर ऐड करेंगे तो ये होगा कि आपका जो डिस्प्ले दिख रहा है उसी को ये मिरर होता जा रहा है। तो ये डिस्प्ले कैप्चर को हमें ओवरले के सबसे नीचे रखना है। तो इससे होगा ये, इसके ऊपर ये आ गया। अगर मैं डिस्प्ले कैप्चर को बंद कर देता हूँ आप लोगों को पता चलेगा, ये है, इसके ऊपर ये आ गया, ये पूरा, ये RexTopia ये पूरा आ गया। तो ये पूरा कैप्चर कर रहा है, ये डिस्प्ले कैप्चर आ गया पूरा। तो ये पूरा आपका जो स्क्रीन में दिख रहा है पूरा वही उसी को ही रिकॉर्ड करने वाला है। तो डिस्प्ले कैप्चर को मैं बंद कर देता हूँ। हम ऐड करेंगे अभी तो जैसे कि आपने देखा display capture हो गया। गेम कैप्चर में भी वैसे ही गेम कैप्चर यूज़ करते हैं। गेम कैप्चर में आपका जो फुल स्क्रीन गेम वगैरह जो है वो या स्पेसिफिक कोई गेम को आपको ही खाली रिकॉर्ड करना है तो इसके लिए गेम कैप्चर यूज़ करेंगे। फिर गेम कैप्चर में भी ऐसे ही आपको नाम सिलेक्ट कर लेना कर लेना है, ऐसे ही आपको नाम सिलेक्ट कर लेना है, कौन सा गेम को आपको ऐड करना है उसका नाम सिलेक्ट कर लीजिए, फिर ओके कर दीजिए। तो मैं अभी गेम कैप्चर नहीं ऐड करूँगा, डिलीट कर देते हैं इसको। फिर और एक है जो विंडो कैप्चर। विंडो कैप्चर भी जैसे हम कि हम आपने देखा था विंडो कैप्चर में हमने ये वाला वेबकैम ऐड किया था, ऐसे ही विंडो कैप्चर में यूज़ करके हम लोग स्पेसिफिक जो विंडो है उसको कैप्चर करेंगे। तो ये था पूरा। तभी मैंने स्टार्ट रिकॉर्डिंग क्लिक कर दिया है। इसके बाद अभी हमारा रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो चुका है। जैसे कि मैंने स्टार्ट रिकॉर्डिंग क्लिक कर दिया, रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो गया। अभी हम गेम में एंटर करेंगे। जैसे मेरा वेबकैम का इशू आ सकता है तो राइट साइड में मेरा जो वेबकैम दिख रहा है वो अटक जाता है, क्योंकि मैं एंड्रॉयड वेब फ़ोन को यूज़ कर रहा हूँ वेबकैम के थ्रू। ऐसे ही तो उसका भी आपको ट्रिक देखना है तो मैं बता दूंगा आपको एंड्रॉयड फ़ोन कैसे यूज़ करना है वेबकैम बना के। वैसे भी रिकॉर्ड चलता रहेगा, उसका स्क्रीन में दिखाएगा वो, वैसे फ़ोन में रिकॉर्ड नहीं होगा, आपके पीसी में आप रिकॉर्ड कर सकते हो। तो ये आ गया, ये पूरा आपको स्क्रीन में दिख रहा होगा। फिलहाल मुझे गेम स्क्रीन के ऊपर ऐसे कुछ नहीं दिख रहा, मुझे नॉर्मल मेरा गेम स्क्रीन दिख रहा है, पर आप लोगों को जो स्क्रीन दिख रहा होगा उसमें आपको लेआउट्स वगैरह पूरा दिख रहा है। तो ये था पूरा वीडियो।
तो ऐसे बनाना था आपको, वीडियो ज़्यादा बड़ा नहीं करूँगा। नेक्स्ट वीडियो में आपको पार्ट टू में मिल जाएगा लाइव स्ट्रीमिंग का सेटअप कैसे करना है। तो ये वीडियो यहीं तक था। आपको कैसा लगा वीडियो देख के? अगर आपको समझ में नहीं आया है कुछ ऐसे है तो प्लीज़ कमेंट में बताइए, मैं आपको बता दूंगा। और वीडियो अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Gaming videos, technology related videos, काफ़ी सारे अलग-अलग वीडियोस आने वाले हैं आगे, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।